नमस्कार दोस्तों, फिर यूपीएसआई का फर्स्ट शिफ्ट का पेपर हो चुका है। मैं देखिए, मेरा एक छोटा भाई भी पेपर देके जस्ट बाहर आया है। मैं आपको ए टू जेड पॉइंट बता दे रहा हूँ कहाँ से कितने क्वेश्चन आए हैं, ए टू जेड एक एक पॉइंट बताऊंगा। देखिए फर्स्ट शिफ्ट का पेपर का लेवल कैसा था वो भी आपको बता दूंगा। पहले लेवल के बारे में बात किया जाएगा, डायरेक्ट बिना टाइम बेकार किए हुए। देखिए लेवल इसका हिंदी हो गया, ठीक है, मैथ हो गया और रीजनिंग का पोर्शन एकदम ईजी टू मॉडरेट था। पहले बात ये क्लियर कर लीजिए, ईजी टू मॉडरेट पेपर में बताऊंगा कहाँ से कौन से कौन से कौन सा क्वेश्चन आया था, फिर ठीक है, ये आपका मैटर क्लियर हो गया। जीके जीएस का जो पोर्शन था थोड़ा वो मॉडरेट टू हार्ड था, ठीक है, क्योंकि 10 से 12 क्वेश्चन आपके डाल दिए गए थे आपके मूल विधि से, संविधान के 5 से 6 क्वेश्चन थे और करेंट को ज़्यादा फोकस किया गया था, मतलब जो पढ़ाया गया था जो सिलेबस था उसके विपरीत आया था। थोड़ा इसमें डिफिकल्टी लेवल का सामना करना पड़ा बच्चों को। अब देखिए क्वेश्चन हिंदी का मैं बता रहा हूँ कहाँ से आया था, कैसे आया था। हिंदी का जो पोर्शन था दोस्तों, हिंदी का पोर्शन 40 क्वेश्चन थे, एकदम बेसिक लेवल से, एकदम हार्ड नहीं। आप चाहेंगे तो 35 क्वेश्चन भी कर सकते हैं। उसने बताया था कि 40 क्वेश्चन था जिसमें से उसने 36 क्वेश्चन किए, जिसमें 36 का 36 सही होने का दावा कर रहा है। कहीं एक क्वेश्चन ऐसा था जिसको नहीं आ रहा, सबका सब क्वेश्चन उसमें आ रहा था उसको, ठीक है। तो मतलब हिंदी का लेवल आपका बहुत ही बहुत ही ज़्यादा डाउन था। उन्होंने बताया कि हिंदी का लेवल भैया बहुत ही डाउन था। हिंदी जो बच्चा फर्स्ट शिफ्ट में किया होगा लगभग पूरा का पूरा क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आएगा। रीजनिंग, रीजनिंग की बात किया जाए, रीजनिंग में दोस्तों क्या हुआ था, रीजनिंग में जो आपका क्वेश्चन था उन्होंने इनपुट आउटपुट से एक क्वेश्चन नहीं आए थे। आपका जो न्याय सेलूज में होता है उससे दो क्वेश्चन आए थे, दो से तीन क्वेश्चन उसने बताया है। आपका जो डाटा सफिशिएंसी जो आता है क्वेश्चन, उसमें तीन क्वेश्चन पिछले साल आया था, लेकिन इस साल एक क्वेश्चन नहीं आया है। सबसे बड़ी बात, कथन और निष्कर्ष जो आपका जो आपका तार्किक रीजनिंग होता है उससे उसने बताया था कि पाँच से छः क्वेश्चन, चार से पाँच छः क्वेश्चन आए थे, ठीक है। इनपुट आउटपुट से एक क्वेश्चन नहीं आया था, ये अपना खोपड़ी में डाल लीजिए। आपका डाइस से आया था, घड़ी से आया था, कैलेंडर से आया था, डाइस मतलब समझ गए होंगे, ये हो गया आपका क्लियर। नंबर सीरीज से आपका पांच क्वेश्चन आया था, अल्फाबेटिकल नंबर सीरीज से पांच क्वेश्चन आया था, ये आप हो गए, ठीक है। और आपका ये लास्ट में जो चैप्टर आता है दोस्तों, न्याय निगमन से दो क्वेश्चन आए थे। रीजनिंग में दोस्तों बच्चों ने बताया है कि बस कांस्टेबल लेवल का पेपर दिया गया था। रीजनिंग देखिए आपका पचास क्वेश्चन आया था, ये बात ध्यान दीजिएगा, पचास क्वेश्चन रीजनिंग का डाला गया था। बच्चे यहाँ से नंबर बहुत ज़्यादा गेन कर लिए, पचास ये चालीस ये, बच्चे यहाँ से नंबर नंबर न, यहीं से आपका अस्सी नंबर क्वालिफाई कर लिए हैं, समझ गए। पेपर का लेवल बच्चे 130 140 करने का दावा कर रहे हैं। मान लीजिए जो बच्चा 140 भी किया होगा, 20 गलत है तभी 120, काफ़ी अच्छा लेवल जा गया है। पेपर एकदम सिंपल टू मॉडरेट था। मैथ की बात करेंगे, मैथ में देखिए जो एडवांस होता है आपका मेंसुरेशन होगा, ट्रिग्नोमेट्री से एक भी क्वेश्चन नहीं आया था, एक दो क्वेश्चन आया था मेंसुरेशन से। लाभ हानि परसेंटेज परसेंटेज से लगभग दस क्वेश्चन आए थे दोनों मिला के, आठ से दस क्वेश्चन, ये देख लीजिएगा। सिंप्लीफिकेशन से दो क्वेश्चन आए थे, नंबर सीरीज से दो क्वेश्चन आए थे, आपके अनुपात समानुपात से दो क्वेश्चन आए थे, एवरेज से आपके हो गए दो क्वेश्चन आए थे, ठीक है। आपका क्रमचय संचय मीड और मॉड हो गया, और आपके प्रोबेबिलिटी से एक क्वेश्चन नहीं आए थे। ये फोकस कीजिएगा। जितने आपके अर्थमेटिक के जितने चैप्टर हैं, अर्थमेटिक में लगभग आपके 10 से 12 चैप्टर आते हैं, जिसमें से आपका जानते होंगे नंबर सिस्टम, सिंप्लीफिकेशन, वर्गमूल, घनमूल, औसत, अनुपात समानुपात, L C M S C F, S C I C I, लाभ हानि परसेंटेज, ठीक है, मिश्रण हो गया। ये सब ये चैप्टर आप तैयार कर लीजिए जिसका सुबह के शिफ्ट में है, क्योंकि इसी से सब 40 के 40 क्वेश्चन डाल दिए गए थे। 40 तो नहीं, लगभग 30 से क्वेश्चन, 30 से क्वेश्चन आए थे, इसी से आपका ऐड कर दिया गया था, ठीक है। ये आपके लिए बहुत बड़ी बात है। सिक्स क्वेश्चन का एनालाइज आपको सेकंड शिफ्ट वाला मैं जल्द से जल्द डाल दूंगा और सभी टॉपिक वाइज डाल दूंगा, ठीक है। चैनल को जो Subscribe कर लीजिएगा। टोटल आपको यूपीएसआई की सभी शिफ्ट देखने के लिए धन्यवाद। दोस्तों अनअकैडमी ने आपका लेखपाल का बैच स्टार्ट कर दिया है। आप जानते हैं अनअकैडमी पे इंडिया वो यूपी के Top Educators जो हैं आपके लेखपाल की तैयारी करा रहे हैं। टोटल मटेरियल प्रोवाइड कराएंगे, जो भी मटेरियल लगेगा आपको फ्री में प्रोवाइड कराया जाएगा, जिसके लिए आपको एक रुपये चार्ज नहीं देने पड़ेंगे। तो बहुत ही शानदार मौका है सभी बेस्ट टीचरों के साथ जुड़ने के लिए। सबसे बड़ी बात यहाँ की ये है कि आपको हर एक सब्जेक्ट के हर एक टॉपिक के अलग अलग टीचर मिलेंगे। ऐसा नहीं कि एक ही टॉपिक के एक ही टीचर सभी टॉपिक को पढ़ाए कवर करे, तो ऐसा नहीं। जो भी टीचर रहेंगे आपको लोक सेवा आयोग हो गया, चाहे आपके किसी बड़े भर्ती हो गया, पी I S हो गया, चाहे अन्य किसी भी स्टेट के जो आप लोक सेवा आयोग की भर्तियों में टॉप किए हुए हैं और कहीं ना कहीं पास हैं बंदे, सिलेक्टेड बंदे हैं, तो वही आपको टीचर में गाइडलाइन के साथ पढ़ाएंगे। तो बहुत ही शानदार मौका है अच्छे टीचरों के साथ, अच्छे गाइडर के साथ पढ़ने के लिए। इसमें आपको पीडीएफ Notes, सारे चीज़ मटेरियल आपको मुफ्त में प्रोवाइड कराएंगे। आपके डाउट्स क्लास हो गए, सारा चीज़ आपको मिल जाएंगे यहाँ पे। दोस्तों ये आपको सब्सक्रिप्शन मात्र सात सौ रुपये प्रति महीने मिल रहा है, जिसमें आप देख सकते हैं आपको जितने भी कोर्स रहेंगे संपूर्ण आपकी तैयारी कराई जाएगी। आपको मॉक टेस्ट का मौका मिलेगा, इसमें Top Educators मिलेंगे, आपको हिंदी भाषा में रिवीजन Notes मिलेंगे, साप्ताहिक में मेगा क्विज भी कराया जाएगा। इसमें सबसे बड़ी बात है या क्या है, जब भी आप इसके नीचे मैं एक लिंक डाल रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, जब जाइएगा तो government G O V T J O B ten code डालना ना भूलिएगा, जिसमें आपको 10 से लेकर 20% का इस पर भी डिस्काउंट मिल सकता है। G O V T J O B ten, नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में। धन्यवाद।